Hello everyone, welcome to our YouTube channel JK study info. Finally एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है जॉब से रिलेटेड। ऑलमोस्ट 4021 पोस्ट्स रेफर किए गए हैं JKSSB को। department wise हम बात करेंगे किस डिपार्टमेंट में कितने पोस्ट्स रेफर किए गए हैं। एक बिग अपॉर्चुनिटी है बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए, बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखना, फिर बाद में कमेंट करना। चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Let's start our video. दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ये है ऑफिशियल डेट 29 मार्च 2022 और ये देख सकते हो government of Jammu and Kashmir general administrative department की तरफ से न्यू नोटिफिकेशन आउट की गई है। department wise यहाँ पर पोस्ट्स रेफर किए गए हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम रेवेन्यू डिपार्टमेंट की बात करेंगे। टोटल 122 पोस्ट्स रेफर किए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो, खुद भी चेक कर सकते हो इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। इन्होंने कहा है कि 122 नॉन गैजेटेड पोस्ट्स रेफर किए गए हैं Jammu and Kashmir service selection board को। इसमें से यहाँ पर आप देख सकते हो डिटेल्स भी दी गई हैं, पोस्ट्स की डिजिग्नेशन क्या होगी, नंबर्स कितनी है, कितने पोस्ट्स हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, वो सब कुछ इसमें चेक किया गया है। एज पर रिक्रूटमेंट रूल्स सब कुछ वहां पर देखा गया है और JKSSB को रेफर किए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो post shall be available for referring under direct recruitment quota under relevant categories wise open merit, RBA, SC, ST etcetera. जितनी भी कैटेगरीज हैं अलग अलग कैटेगरीज के लिए अलग अलग पोस्ट निकाले जाएंगे। ये था एक डिपार्टमेंट, यहाँ पर आप खुद भी चेक कर सकते हो 122 नॉन गैजेटेड पोस्ट्स इन्होंने रेफर किए गए हैं। पहले रेवेन्यू डिपार्टमेंट को रेफर किया है, then उसके बाद रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने जब आइडेंटिफाई किया, then उसके बाद उन्होंने सर्विस सिलेक्शन बोर्ड को रेफर किया है। सेकंड है 44 पोस्ट्स फाइनेंस डिपार्टमेंट को रेफर किए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये 44 भी नॉन गैजेटेड पोस्ट्स हैं। बहुत सारे ऐसे पोस्ट्स जो आने वाले थे वो रेफर किए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो इन्होंने कहा है कि posts under direct recruitment quota shall be advertised under SO 192 dated 17/6/2022। जो भी ये 44 पोस्ट्स रेफर किए जाएंगे ये as per direct recruitment rule SO nine one ninety two dated 17/6/2022 के तहत रिक्रूट किए जाएंगे, एडवर्टाइज किए जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो सेम यही कहा है, open merit, RBA, SC, ST अलग अलग कैटेगरीज में पोस्ट्स अवेलेबल होंगे। इसी तरह यहाँ पर आप देख सकते हो फॉरेस्ट इकोलॉजी एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट में 92 नॉन गैजेटेड पोस्ट्स रेफर किए गए हैं Jammu and Kashmir service selection board को।
फर्दर प्रोसेस के लिए यहाँ पर आप चेक कर सकते हो क्या डिटेल्स इन्होंने दी है। इन्होंने कहा है कि designation, number of eligibility criteria, वो सब कुछ चेक करेंगे, देन उसके बाद इनको हम रिक्रूट करेंगे और पोस्ट्स रेफर हो जाएंगे as per S O one ninety two dated seventeen six two thousand twenty. इस बेसिस पर ये पोस्ट्स रेफर हो जाएंगे, इस बेसिस पर ये पोस्ट्स एडवर्टाइज हो जाएगी और हर किसी कैटेगरी में अलग अलग पोस्ट्स आएंगे। इसी तरह department of rural development and Panchayati Raj, जिसमें वी एल डब्ल्यू पोस्ट्स भी आते हैं, बहुत सारे ऐसे पोस्ट्स जो पंचायत राज के तहत आते हैं, उसमें से 1395 नॉन गजेटेड पोस्ट्स रेफर किए गए हैं Jammu and Kashmir service selection board को। यहाँ पर आप ऑफिशियल डेट्स भी देख सकते हो, सब कुछ आप इस नोटिफिकेशन में चेक कर सकते हो। सेम यहाँ पर वही कहा गया है कि पोस्ट्स एडवर्टाइज किए जाएंगे एस ओ 192 के तहत और जो पोस्ट्स होंगे वो अलग अलग कैटेगरीज में अवेलेबल होंगे और फिर रेफर किए जाएंगे JKSSB को ताकि वो एडवर्टाइज करे इनको। इसी तरह agriculture production and farmers welfare department में 38 नॉन गजेटेड पोस्ट्स रेफर किए गए हैं Jammu and Kashmir service selection board में। बहुत सारे ऐसे पोस्ट्स हैं जो Jammu and Kashmir service selection board को रेफर किए गए हैं। ऑलमोस्ट 4000 प्लस पोस्ट्स रेफर किए गए हैं। एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए जो भी वेट कर रहे थे, जिन्होंने भी प्रिपरेशन स्टार्ट की थी बहुत सारे पोस्ट्स के लिए, वो अभी अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रख सकते हैं। यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है जॉब से रिलेटेड। बहुत सारे ऐसे पोस्ट्स रेफर किए गए हैं जो कुछ ही दिनों में रिक्रूट होने वाले हैं, जिनकी एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन नेक्स्ट मंथ या इसी मंथ में आने वाली है। इसी तरह यहाँ पर आप देख सकते हो department of floriculture, gardens, parks, उनमें से 8 नॉन गजेटेड पोस्ट्स रेफर किए गए हैं Jammu and Kashmir service selection board को, ताकि वो उनको फर्दर प्रोसेस में लाए, उनकी रिक्रूटमेंट जल्दी निकाले, उनकी एडवर्टाइजमेंट जल्दी निकाले और बहुत सारे स्टूडेंट जो वेट कर रहे हैं वो इन पोस्ट्स के लिए अप्लाई कर सके। इसी तरह कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट में 29 नॉन गजेटेड पोस्ट्स रेफर किए गए हैं Jammu and Kashmir service selection board को एडवर्टाइजमेंट के लिए और साथ में एनिमल और शीप हस्बेंड्री में 137 पोस्ट्स रेफर किए गए हैं Jammu and Kashmir service selection board को, ताकि वो उनकी एडवर्टाइजमेंट जल्दी से निकाले। इसी तरह जो भी स्टूडेंट्स हेल्थ और मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट पोस्ट्स के लिए वेट कर रहे थे, फाइनली यहाँ पर 812 पोस्ट्स रेफर किए गए हैं non gazetted posts Jammu and Kashmir service selection board को, ताकि उनकी एडवर्टाइजमेंट हो जाए। फाइनली एक बहुत ही बड़ी अपडेट है बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए, अनएम्प्लॉयमेंट यूथ के लिए। यहाँ पर आप खुद भी चेक कर सकते हो इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। इसी तरह यहाँ पर आप देख सकते हो पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट में आर एंड बी डिपार्टमेंट जो है उसमें 1045 non gazetted posts Jammu and Kashmir service selection board को रेफर किए गए हैं ताकि वो एडवर्टाइज हो जाए।
एडवर्टाइज किस बेसिस पर हो जाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हो, क्लियरली इन्होंने मेंशन किया है, direct recruitment shall be advertised under SO 192 dated 17/6/2020। और जो पोस्ट्स होंगे वो हर एक कैटेगरी के लिए अवेलेबल होंगे। जो भी कैटेगरी है, चाहे ओपन मेरिट हो, आरबीआई हो, एससी हो, एसटी हो या बाकी जो भी कैटेगरी है जम्मू एंड कश्मीर में, उन कैटेगरीज के लिए हर किसी कैटेगरी के लिए पोस्ट्स अवेलेबल होगी। ये थी एक बहुत ही बड़ी अपडेट। आप यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी चेक कर सकते हो जो कि जीएडी की तरफ से आ चुकी है। बहुत ही बड़ी अपडेट है अनएम्प्लॉयमेंट यूथ के लिए। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो के रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। आप ये नहीं कहना कि ये फेक वीडियो है। यहाँ पर आप चेक कर सकते हो 29 मार्च 2022 को ये नोटिफिकेशन निकाली गई है। JKSSB को ये पोस्ट्स रेफर किए गए हैं जीएडी की तरफ से हर एक department wise. इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।